गाइस बात करते हैं दोनों ही अमेजिंग वॉचेस की। एक तरफ है Realme watch to और एक तरफ है Boat xtend। देखेंगे दोनों में से कौन से किसके फीचर ज़्यादा मिलते हैं और किसके कम मिलते हैं। और Boat xtend already sale पे जा चुकी है, बहुत सारे लोगों ने इसको बाय किया, बहुत सारे लोगों को ये पसंद भी आई। इसका जो यू आई है थोड़ा सा स्टटर करता है, लैग करता है, बट ऑल एंड ऑल यहाँ पे जो क्वालिटी आपको मिलती है बहुत अच्छी मिलती है। Realme watch to अभी रिलीज़ नहीं हुई है इंडिया में, रिलीज़ हो जाएगी अगस्त के मिड में या अगस्त के लास्ट तक में रिलीज़ हो जाएगी। तो यहाँ पे देखेंगे क्या कुछ खास मिलेगा और वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिएगा ताकि आपको सारी की सारी इंफॉर्मेशन मिल सके। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले की। तो यहाँ पे डिस्प्ले की बात करें तो Realme में आपको one point four three inches की डिस्प्ले मिलती है, Boat में आपको one point six nine inches की डिस्प्ले मिलती है, बट रिजोल्यूशन थोड़ा सा ज़्यादा है Realme का एज कंपेयर टू Boat। उसी के साथ साथ यहाँ पे रेज टू वेक दोनों में ही मिल जाता है। बात करें two point five D curve glass use किया गया है Realme में और Boat में भी two point five D curve glass use किया गया, बट Boat में आपको एक एक्स्ट्रा चीज़ मिलती है जो कि है आपका Alexa built in, जो कि Realme में मिसिंग है, माइक नहीं है Realme में। बात करें पर पिक्सल डेंसिटी की तो दोनों की सिमिलर है यहाँ पे और दोनों ही सेम मतलब टेक्स्ट की शार्पनेस में आपको दिखने वाली है। आगे बात करें यहाँ पे जो पीक ब्राइटनेस है वो Realme की बहुत ज़्यादा है एज कंपेयर टू Boat। यहाँ पे Boat से दो सौ निट्स की ब्राइटनेस ज़्यादा है, तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे डिफरेंस आ जाता है नज़र। और जो सनलाइट विजिबिलिटी है बहुत ज़्यादा बेटर है Realme की as compare to boat. But boat में भी ऐसा कुछ नहीं है कि आ, बहुत कम है सनलाइट विजिबिलिटी। जिसने भी इसको बाय किया है और इवन मैंने भी इसको जब बाय किया तो मैंने देखा कि जो सनलाइट विजिबिलिटी है बहुत अच्छी है इसकी, तो यहाँ पे कोई इशू नहीं है। आगे बात करें जो वॉच फेस एंड सपोर्ट के बारे में बात करें तो यहाँ पे fifty plus cloud based watch face मिल जाते हैं और गैलरी में से कोई भी इमेज को एज अ वॉच फेस आप लगा सकते हो। ये बेसिक फीचर दोनों में ही अवेलेबल है। और फिटनेस ट्रैकिंग की बात करें तो यहाँ पे Realme shine करती है, नाइन्टी स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं, Boat में सिर्फ चौदह ही स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं। यहाँ पे डेडिकेटेड स्विमिंग मोड दिया गया दोनों ही वॉचेस में, तो I P sixty eight की रेटिंग मिल जाती है, फाइव ए टी एम आपकी वाटरप्रूफ आपकी दोनों ही वॉचेस हो जाती हैं, फिफ्टी मीटर और थर्टी मिनट्स तक आप सबमर्ज कर सकते हो। आगे बात करें यहाँ पे consistent steps counting sports mode activities का ऑप्शन मिलता है। Realme में ज़्यादा आपको एक्यूरेट जो सेंसर्स है वो मिलने वाले हैं एज कंपेयर टू Boat। यहाँ पे Boat में भी ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी लेवल एवरेज है, एवरेज से अबव एवरेज मिलता है आपको दोनों ही वॉचेस में। और यहाँ पे एक्यूरेसी लेवल Realme का अगर नाइन्टी फाइव है तो Boat का आपका एटी फाइव मिल जाएगा। यहाँ पे बात करें एक्सेलेरोमीटर थ्री इन टू मिलता है, जायरोस्कोप सेंसर और ऑप्टिकल हार्ट रेट सेंसर मिल जाता है Realme में, और Boat में आपको एक्सेलेरोमीटर, जायरोस्कोप सेंसर और ऑप्टिकल हार्ट रेट सेंसर मिल जाता है। उसी के साथ साथ एक्स्ट्रा फीचर्स की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे स्मार्ट नोटिफिकेशन आप रिसीव कर सकते हो, बट आप रिप्लाई बैक नहीं कर सकते। और Realme में मे भी हो सकता है रिप्लाई बैक ऑप्शन हो, बट एज ऑफ now मैं नहीं कह सकता, और Boat में तो अवेलेबल नहीं है। और यहाँ पे फुल टच डिस्प्ले मिलता है, स्मूथ है, यहाँ पे स्टटर लैग आपको देखने को नहीं मिलेगा। Alarm clock, stop watch, countdown timer, weather notification आपको दोनों ही वॉचेस में मिल जाते हैं। ब्लूटूथ फाइव पॉइंट जीरो का सपोर्ट मिलता है दोनों ही वॉचेस में। दस मीटर तक की रेंज कंफर्म हो जाती है। यहाँ पे find my phone, music control का ऑप्शन और कैमरा शटर बटन अवेलेबल है Realme में। और उसी के साथ साथ यहाँ पे बात करें एंड्रॉइड या आईओएस दोनों से आप पेयर कर सकते हो, कोई भी इशू आपको नहीं होने वाला है। यहाँ पे Boat की बात करें तो Boat वेव एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करनी है। Realme के लिए Realme link application आपको मिल जाएगी।
और थोड़ा सा और आगे बढ़ें, सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर के मामले में बात करें तो यहाँ पे Realme में सिक्सटी फोर एम बी और Boat में भी sixty four M B internal memory मिलती है। दोनों में ही ऑलमोस्ट सिमिलर ही हार्डवेयर मिलता है। यहाँ पे टिपिकल you I use किया गया है जो कि स्मूथ है। यहाँ पे स्टटर लैग आपको देखने को नहीं मिलेगा, बट बोथ में थोड़ा सा इशू है कि थोड़ा सा स्टटर लैग आपको देखने को मिलता है। एनिमेशंस थोड़े से आपको लैग करते हैं एज़ कम्पेयर टू Realme में आपको नहीं ऐसा कुछ मिलने वाला, क्योंकि Realme की जो फर्स्ट जनरेशन थी जिसको मैं यूज़ कर रहा हूँ डेढ़ साल से, उसमें भी कोई ज़्यादा कुछ स्टटर लैग आपको देखने को नहीं मिलता है। बट Boat में जैसा मैंने देखा है कि बहुत ज़्यादा स्टटर करता है। सिंगल बटन कंट्रोल मिलता है दोनों में ही यहाँ पे, और अप डाउन लेफ्ट राइट सारे के सारे गेस्चर्स आप यूज़ कर सकते हो दोनों ही वॉचेस के। यहाँ पे बैटरी कैपेसिटी की बात करेंगे तो यहाँ पे कैपेसिटी अगर मैं बात करूँ तो Realme में तीन सौ पंद्रह एम एच बैटरी का यूज़ किया गया, Boat में आपका तीन सौ एम एच बैटरी का यूज़ किया गया है। दो घंटे फुल चार्ज होने में लेती है दोनों ही वॉचेस और तीस दिन तक का स्टैंड बाय टाइम प्रोवाइड करती है दोनों ही वॉचेस। और उसी के साथ साथ रन टाइम अगर मैं बात करूँ, ऑन the paper claim किया गया Realme में बारह दिन का और Boat में सात दिन का क्लेम किया गया है। यहाँ पे चार्जिंग टाइप दोनों में डिफरेंट है। Boat में मैग्नेटिक चार्जिंग मिलती है तो Realme में आपको डॉक चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। एक्चुअल में अगर मैं बात करूँ सिक्स डेज तक चल जाएगी Realme और Boat आपकी फाइव डेज तक चल जाएगी। अगर आपने सारे के सारे नोटिफिकेशन ऑन कर रखे हैं, twenty four seven heart rate scan कर रहे हो और जितने भी सोशल मीडिया के जो नोटिफिकेशन है वो आप रिसीव कर रहे हो, तो यहाँ पे आपका चार से पाँच दिन चल जाएगी Realme और Boat आपकी तीन से चार दिन रन कर जाएगी ईजिली। मेन फीचर्स की बात करें, यहाँ पे एच आर मॉनिटर आपको दोनों में मिल जाता है, ब्लड में ऑक्सीजन लेवल आप चेक कर सकते हो, स्लीप मॉनिटर आपको दोनों में मिल जाता है, कैलोरी बर्न स्टेप चेकिंग का ऑप्शन मिलता है, सेडेंटरी रिमाइंडर का ऑप्शन भी मिल जाता है और उसी के साथ साथ वाटर रिमाइंडर मिलता है आपको Realme और Boat में आपको ब्रीद रिलैक्स का मोड मिल जाता है। स्ट्रैप क्वालिटी की बात करेंगे और बिल्ड मटेरियल के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे जो वेट है वो Boat का थोड़ा ज़्यादा है एज कंपेयर टू Realme में अड़तीस ग्राम्स का आपका यूज़ किया गया है और twenty M M strap size Realme का है और Boat का आपका twenty two M M strap size use किया गया है। तो आप आफ्टर मार्केट का भी यूज़ कर सकते हो, कोई इशू नहीं होने वाला है आपको। सॉफ्ट सिलिकॉन स्ट्रैप का यूज़ किया गया है, यहाँ पे स्किन फ्रेंडली मटेरियल यूज़ किया गया है, तो आपको कोई इशू नहीं होने वाला है। वॉच डायल और बेस की बात करें तो यहाँ पे Realme में आपको पॉलीकार्बोनेट का मिलेगा और Boat में एक्जैक्टली यहाँ पे आपको जो बेस है वो पॉलीकार्बोनेट का मिलने वाला है। उसी के साथ साथ अगर आपको दोनों में से कोई सी भी वॉच बाय करनी है तो एज ऑफ now boat आपकी अमेजॉन पे अवेलेबल है और आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर सकते हो, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगी, low price लिंक भी आपको मिल जाएगी। और दो हज़ार रुपये से लेके पाँच हज़ार रुपये के प्राइस ब्रैकेट में आपको अगर कोई वॉच बाय करनी है तो रिकमेंडेशन मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, तो आप जाके देख सकते हो। वहाँ पे मैंने बहुत सारे low price लिंक भी शेयर कर रखे हैं, तो आप वहाँ पे जाके डील को ग्रैब कर सकते हो। और इसी के साथ साथ Realme की बात करें तो यहाँ पे एक्सपेक्टेड लॉन्च इसका अगस्त में होगा, मिड अगस्त को या फिर एंड ऑफ अगस्त को। और जो प्राइसिंग मेरे ख्याल से रहने वाली है वो फोर थाउजेंड ही रहेगी, क्योंकि Realme की फर्स्ट जनरेशन इतने ही प्राइस में लॉन्च हुई थी। और Boat का तो आपको पता ही है फोर थ्री थाउजेंड रुपीज़ में ही मिल रही है और इसका प्राइस बढ़ जाएगा, पैंतीस सौ रुपये हो जाएगा आगे, बट अभी स्पेशल डील या फिर लाइटनिंग डील के थ्रू आपको मिल जाएगी टू ट्रिपल नाइन रुपीज़ में। और गाइज़ मैंने आपके डाउट यहाँ पे क्लियर कर दिए हैं, I know. अगर इसके अलावा आपका कोई डाउट रहता है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.